तो दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं सोया चंग्स की सब्जी जो देखने में ही नहीं खाने में भी बहुत स्वाधिस्थ होने वाली है पानी को गरम करने के लिए कढ़ाई को चूले में चड़ा दिया गया जिसमें हम सोया चंग्स को डालें क्योंकि पतंजली का नहीं मिल पाया इसलिए हम निलन्स का सोया चंग्स का इस्तेमाल करे रहे हैं अब हम पानी में डालने वाले हैं नमक ताकि सोया चंग्स नमक एब्सॉब कर ले जहाग निकलने पर समझ जाना कि सोया चंग्स उबल चुका है हम ले रहे हैं सिम्ला मिच जिसे हम बड़े बड़े पीस में कात लेंगे हम यहां सिम्ला में इसके बीच को निकालकर अलग कर ले गएं क्योंकि यह बेकार होता है परिशानी का दा करता है आप ही का बीच है यहां हम टमाटर को भी बड़े-बड़े पीस में काट लेंगे दोस्तों इस रेसिपी को बनाने के लिए प्याज को हम दो अलग-अलग तरीक से काटने आए पहले तरीके में हम प्याज को बड़े-बड़े पीस में काटेंगे अब हम प्याज को बारीक तरीके से चॉप करेंगे द्यहान रहें, हाथ न कटें अब आप देखिए जाज कैसे काटना है यहाँ सभी सब्जियों को काट लिया गया है यहाँ अद्रक लसन जिसे पीछ लिया है अब सोया चंक से हम यहाँ यूज कर रहे हैं पताँ चली का सफोदेज और तमाम तरह के यह जो तेल मुस्वया चंक को हलका ब्राउन होने का स्प्राइ करेंगे कड़ाई में तेल डालेंगे यहाँ हम ले रहे हैं पारीज कटेश याज त्माटन, नमक, अत्रक लसंटेश, हरी मिठ, लाल मिठ पाऊडर, हल्डी, धनिया, रूड़ी, धनिया, घ।्सक्रूब। अब डालेंगे थोड़ा पानी ताकि मसाले जल मज़ाए अब डालेंगे एक चम्मत चिकन मसाला तो दोस्तों यहां हम ले रहे हैं अमूल चीज जो सब्जी को और भी ज्यादा स्वादिस बनाने वाला है सच बाराओ! सच बाराओ! अब डालेंगे कमाटर, शिल्ला मिर्च, अब हम डाल रहे हैं सोया चाप्स थोड़े देर तक अब सब्जी को पकाएंगे, थोड़ा टाइम लगेगा चलो वीडियो थोड़ा फास्ट कर लेए तो दोस्तों तयार है हमारे स्वया चंग्स की सब्जी मिलते हैं अगले वीडियो में अलग और मज़िदार रेसिपी के साथ वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने धन्यवाद